Welcome students, start करते हैं एक्सरसाइज 13.4। ठीक है, 13.4 एक्सरसाइज जो है ये एनसीईआरटी क्लास नाइन्थ का है। ओके, क्लास नाइन्थ एनसीईआरटी 13.4 एक्सरसाइज करते हैं। बुक्स आपके सबके पास हैं, तो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन, जो फर्स्ट क्वेश्चन से पहले हम ये चेक करते हैं कि 13.4 एक्सरसाइज है सर Sphere की। ठीक है, Sphere, Sphere किस तरह होता है, देखिए एक सर्कल लीजिए और उसको राउंड यानी ये बॉल शेप में जो थ्री डी डायग्राम होता है, यानी बॉल शेप में जो डायग्राम होता है that is called sphere. Sphere मतलब गोला, बॉल, कोई गोल चीज़ जो पूरी तरीके से कवर्ड हो हर तरीके से। ठीक है, जैसे आप बॉल का एग्जाम्पल ले सकते हो, स्मॉल बॉल्स होती है, फुटबॉल होता है, वो सब Sphere के शेप में आता है। तो जब Sphere होता है तो Sphere में केवल दो चीज़ें इंपॉर्टेंट होती हैं, एक तो रेडियस, ठीक है, और उसी का जस्ट डबल डायमीटर, डायमीटर। तो बिल्कुल सर्कल की तरह वर्क करता है। अगर सर्कल होता है तो सर्कल में भी रेडियस होती है और ये पूरी जो लेंथ होती है डायमीटर होता है। तो इंपॉर्टेंट क्या है Sphere में? Sphere में इंपॉर्टेंट है सर्कल किस लाइक डायमीटर और रेडियस। तो अब जब थ्री डी डायग्राम होगा, यानी थ्री डी डायग्राम होगा तो उसमें आपका Sphere होगा। Sphere थ्री डी डायग्राम यानी सर्कल का जब थ्री डी लेंगे तो वो एक Sphere कन्वर्ट हो जाएगा और इसमें दो चीज़ें होंगी हमेशा की तरह, जैसे सरफेस एरिया होता है आपका, ऐसे सरफेस एरिया, क्लियर है, और दूसरा होता है इसमें वॉल्यूम। जो सरफेस एरिया होता है इसमें कर्व्ड सी एस ए नहीं निकालते हैं, इसमें सिर्फ सरफेस एरिया होता है बिकॉज ये पूरी तरह से कवर्ड होता ही है। जैसे सिलेंडर में क्या होता था, सिलेंडर में आप लोगों को याद होगा ये कर्व्ड सरफेस एरिया होता था, फिर टॉप का सरफेस एरिया और ये सरफेस एरिया, तो इस तरह सरफेस एरिया होता था। या कोन जब बनाते हैं आप तो कोन में क्या होता था, दिस इन सरफेस एरिया यहाँ का भी, और ये जो राउंड राउंड होता है ये भी सरफेस एरिया होता है। तो इसको हम लोग बोलते थे सी एस ए, और इसको जब टोटल कर देते थे एरिया तो दोनों को बोलते थे टी एस ए, यानी टोटल सरफेस एरिया। नाउ हम फॉर्मूला देखते हैं कि सरफेस एरिया ऑफ Sphere, इसमें केवल तीन फॉर्मूले आपको याद करने हैं और बहुत ईजी है, that is called four pi R square. यानी जो सर, इस सर्किल होता है इसका एरिया पाई आर स्क्वायर होता है, इसको अगर फोर से इंटू कर दोगे तो फोर पाई आर स्क्वायर हो जाएगा, तो ये Sphere का सरफेस एरिया आ जाएगा। यानी मैं ये बोल सकता हूँ कि सरफेस एरिया ऑफ Sphere जो है वो किसके फोर टाइम्स होता है, सर्किल के एरिया के फोर टाइम्स होता है, सर्किल के एरिया का four times, four pi R square. इसके बाद आता है इसमें वॉल्यूम, तो वॉल्यूम ऑफ Sphere भी बहुत आसान है फॉर्मूला। वॉल्यूम ऑफ Sphere होता है four upon three pi R cube, four upon three pi R cube, this is the value of volume of sphere. इसके बाद एक आता है सेमी Sphere. Semi sphere में अगर आपको इस तरह, यानी एक बॉल हाफ, ये this is ball, इस तरह जब मिलेगा तो इसका जो टोटल सरफेस एरिया होगा, because एक तो ये सरफेस मिलेगी आपको इस तरह की और एक ये बेस की सरफेस मिलेगी, तो हो जाएगा थ्री पाई आर स्क्वायर. और अगर बेस के सरफेस एरिया ओपन है, एज अ बाउल टाइप में है, जैसे कि घर में आपके बॉल्स होते हैं उस तरीके से है, तो केवल टू पाई आर स्क्वायर लगा दीजिएगा। This is called C S A. यानी आपके पास चार फॉर्मूले हो गए, four pi r square, four upon three pi r cube and three pi r square और टू पाई आर स्क्वायर. और लास्ट में इसका जो वॉल्यूम होगा, तो वॉल्यूम तो बहुत सिंपल है, अगर पूरी बॉल का वॉल्यूम आपको मालूम है, बीच से हाफ कर दोगे तो दो बॉल में कन्वर्ट हो जाएगा, तो इसका एरिया हो जाएगा yes four upon three pi r square upon two, this one. तो टू टू कट कर दो इसको, यानी ये वॉल्यूम हो जाएगा आपका two upon three pi r cube. तो ये आपको याद हो या ना हो, but four upon three pi r cube याद है तो उसका आप हाफ कर दीजिएगा, ठीक है। चलिए अब एक्सरसाइज, एक्सरसाइज स्टार्ट करते हैं। ओके, फर्स्ट क्वेश्चन है आपका, find the surface area of a sphere when radius is 10.5 centimetre. Clear है? तो सरफेस एरिया ऑफ sphere का फॉर्मूला क्या बताया था आप लोगों ने? Yes, four pi r square. The value of r is 10.5। तो देखिए मैं आपको कैलकुलेशन बताता हूँ, four into pi into ten point five into ten point five. बस आपको इसमें वैल्यू रख के सिंप्लीफाई कर देना, आपका आंसर आ जाएगा। Because four into twenty two by seven आप सबको पता है। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात आती है कि how to calculate these type of questions fast method. तो सबसे पहले पॉइंट रिमूव करो, जब पॉइंट रिमूव करो तो जस्ट पॉइंट के नीचे वन ड्रॉ कर दो, पॉइंट के नीचे वन ड्रॉ कर दो, टेन हो गया, क्लियर है। अब उसको वहीं कैंसिल करने के बजाय आप नेक्स्ट लाइन में लिख लीजिए, जिससे ईजिली आपको क्लियर हो जाए कि करना क्या है। अब मैं आपको एक बहुत अच्छा मेथड बताता हूँ। आप लोग करते क्या हैं, आप लोग सीधे फाइव टू ज़ा टेन, टू फाइव ज़ा करने लगते हैं, वो मत करिए, उसमें आपका टाइम वेस्ट होगा। आप सेवन से पहले कट कर दीजिए, अगर ये कट रहा है, यस कट जाएगा। सेवन वन ज़ा सेवन, सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव। Now four eighty eight सबको मालूम है, yes, fifteen into one zero five. Please यहाँ पे कोई भी स्टूडेंट इसको कट मत करो कि फाइव टू ज़ा टेन होगा सर, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन हो जाएगा, मत करो, बहुत ईजी है। अब आप इन सबको मल्टीप्लाई कर दो फटाक से, जब आप मल्टीप्लाई करोगे तो ईजी हो जाएगा, ठीक है। फिफ्टीन को एट्टी एट से मल्टीप्लाई कर दिया, अब एट्टी एट की टेबल तो सबको मालूम है, फिफ्टीन की, फिफ्टीन एट ज़ा फिफ्टीन एट ज़ा वन ट्वेंटी ट्वेल्व, फिफ्टीन एट ज़ा one twenty plus twelve one thirty two, तो one three two zero into one zero five. अब देखिए जीरो अपने आप आ रहा है, एक जीरो कैंसिल कर दो। अब वन थर्टी टू को मल्टीप्लाई कर दो वन जीरो फाइव से, फाइव टू ज़ा टेन, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, फाइव वन ज़ा फाइव और एक सिक्स, मल्टीप्लाई, फिर multiply two three one. Now you got zero five eight three one. Your answer is one three eight five zero upon ten zero zero. This is your answer one three eight five centimetre square. Because ये सरफेस एरिया ऑफ Sphere है, तो जब भी सरफेस एरिया होगा तो उसकी यूनिट क्या हो जाएगी, सेंटीमीटर स्क्वायर। इसकी यूनिट होगी सेंटीमीटर स्क्वायर। ये आपने पूरा सम सॉल्व कर लिया है, इसका आंसर आ जाएगा one three eight five centimetre square. Second का फर्स्ट क्वेश्चन है, find the surface area of sphere of diameter. इसमें आपको डायमीटर गिवन है, तो first question, second question both are very simple, but third question is a decimal, तो हम थर्ड पार्ट कर लेते हैं इसका। डायमीटर गिवन है थ्री पॉइंट फाइव मीटर, तो जब डायमीटर गिवन होती है तो we know very well diameter by two, ये रेडियस होता है। सर्किल है, सर्किल का this is diameter, तो इस डायमीटर का हाफ ही रेडियस होगा, तो ऐसा ही Sphere के साथ होता है। तो डायमीटर कितनी है, थ्री पॉइंट फाइव बाय टू। यहाँ पर आपको फिर बता दूं, पॉइंट आप रिमूव करोगे जीरो आ जाएगा। You got thirty five by twenty. अब इसको डेसिमल रिमूव कर दिया है तो और सिंप्लीफाई कर सकते हो, फाइव फोर ज़ा और फाइव सेवन ज़ा। Now radius is seven by four metre. तो your surface area of sphere बहुत सिंपल है, फॉर्मूला आपको पता है, yes, four pi r square. Circle का एरिया होता था पाई आर स्क्वायर, उसको फोर टाइम्स कर दो, तो लिख दो four into seven twenty two by seven into seven by four into seven by four. Cancel कर दीजिए सिंपल, क्योंकि नीचे जीरो तो है नहीं, अगर जीरो होते तो हम अवॉइड करते कैंसिल करने को। तो सेवन सेवन कैंसिल हो गया और फोर फोर कैंसिल हो गया, टू इलेवन ज़ा और टू टू ज़ा। Now seventy seven by two, इसको डिवाइड करेंगे आ जाएगा टू थ्री ज़ा टू एट ज़ा thirty eight point five metre square. तो volume, surface area, surface area of sphere you got thirty eight point five metre square. Simple तरीके से आप कर सकते हो, ये क्लियर है आपका। तो सरफेस एरिया का फॉर्मूला क्लियर हो गया होगा, फोर पाई आर स्क्वायर. इसको अप्लाई करके आप इसके सारे पार्ट सॉल्व करिए।
Question number third is very easy. Find the total surface area of hemisphere. तो हेमिस्फीयर का मतलब हुआ कि एक बोल है इस तरीके का जिसको आपने पूरा कवर कर रखा है, इसमें भी आपने पॉलीथीन कवर कर रखी है गोल्डन कलर की, और यहाँ भी पूरा गोल्डन कलर से रैप्ड है, यानी एक ऐसा गिफ्ट है जो हर तरफ से रैप्ड है। तो टोटल सरफेस एरिया चाहिए। हेमिस्फीयर इस तरह होता है। इसका फॉर्मूला मैंने आपको बताया था three pi r square. Three pi r square क्यों? This circle है pi r square and this is two pi r square. तो सिंपल ये यहाँ पे आपको रेडियस गिवन है ten centimetre. Now you got three into twenty three into three point one four into ten into ten, because आपके क्वेश्चन में पाई ऑलरेडी गिवन है थ्री पॉइंट वन फोर। अगर आपको ऑलरेडी गिवन है तो थ्री पॉइंट वन फोर ही आप रखोगे। Three point this one this one multiply कर लो तो थ्री फोर थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, वन थ्री वन ज़ा थ्री एक फोर, थ्री थ्री ज़ा नाइन, और डेसिमल यहाँ पे इंटू हंड्रेड। Now decimal remove कर देते हैं, वन जीरो जीरो रिमूव हो गया, zero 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 zero, nine forty two centimetre square total surface area आ गया। ठीक है, फोर्थ क्वेश्चन फटाफट कर लेते हैं, बाकी आप कंप्लीट कर लीजिएगा कैलकुलेशन, इजी कैलकुलेशन है। Find the, the radius of a spherical balloon increase from seven centimetre to fourteen centimetre as air is being pumped. यहां आपने देखा होगा कि seven centimetre to fourteen centimetre given है और रेडियस आपको यानी दो पार्ट में दिया हुआ है। वो बॉल्यून, बलून पहले सेवन सेंटीमीटर का था, आफ्टर that थोड़े समय बाद जब उसको एयर से फिल किया गया तो आपको मिल रही है सेकंड रेडियस यानी are to, इसको सेकंड रेडियस बोल सकते हो, इसे first radius. Air is being pumped into, find the ratio of the surface area of the balloon of the two cases. जब भी कभी रेशियो निकालना हो तो बहुत सिंपल क्वेश्चन हो जाता है। Ratio of surface area before filling the air and after filling the air, यहां पे यही केसेस पूछ रहा है। तो आपको दो सरफेस एरिया का रेशियो निकालना है, that is called four pi r one square upon four pi r two square. Find the ratio of the surface area of the balloon in two cases. तो सिंपल आप समझ रहे होंगे, this one, this one and this one cancel out, these variables easily cancel out. तो आर वन की वैल्यू है सेवन इंटू सेवन, इसकी वैल्यू है fourteen into fourteen. Now one by two, this is one by two, now you got one by four, answer is one ratio four. Very simple, the ratio is always taken numerator upon denominator. ठीक है, रेशियो हमेशा आपको इस फॉर्म में ही लिखना होता है, surface area A one ratio surface area A two. तो ए वन का फॉर्मूला लिख दिया four pi r one square, A two का लिख दिया four pi r two square. Ratio चल रहा है वन is to This is your required answer. बहुत ही सिंपल है। अगर आपको फॉर्मूले क्लियर हो रहे होंगे तो इस क्वेश्चन में कुछ नहीं है इस एक्सरसाइज में। The last one but the most important question, this type of questions very important. Given है a hemispherical ball made of brass has inner diameter 10.5 centimetre. एक ये ब्रास है आपका और ये कुछ इस तरीके से बना हुआ है। अच्छा ब्रास था तो आपने एक बॉल बना लिया, दैट इज कॉल्ड डायमीटर दिया हुआ है यहां से यहां तक inner 10.5 centimetre. Find the cost of the tin plating it on the inside at the rate of 16 rupees 16 per 100 centimetre square. यानी इस पे पूरा हमको प्लेटिंग करनी है, अंदर की तरफ भी प्लेटिंग करनी है, बाहर भी प्लेटिंग करनी है। अब इसको प्लेटिंग कैसे किया जाए? A hemispherical bowl made of brass has inner diameter, find the cost of tin plating it on the inside of the rate. तो बाय चांस आपको क्वेश्चन इजी कर दिया गया है, केवल अंदर प्लेटिंग करनी है यानी इस जगह पे। क्लियर है? अगर आउटर साइड होता तो थोड़ी प्रॉब्लम हो जाती, बट आपको केवल इनसाइड द प्लेटिंग करनी है यहाँ पे, तो बहुत ईजी है। Pi r square into two times, यानी सरफेस एरिया जो होगा वो फोर पाई आर स्क्वायर का हाफ हो जाएगा। That is called two into twenty two by seven into radius given है, yes ten point five upon two, because diameter by two होता है रेडियस का फॉर्मूला, तो ten point five upon two into ten point five upon two. अब इसको सिंप्लीफाई करना है तो एक टू से ये टू कैंसिल कर दो, एक टू से इसको इलेवन कर दो। नेक्स्ट लाइन में ले आओ eleven into one point five into ten point five upon seven, decimal हटा के टेन कर लीजिए, डेसिमल रिमूव करके टेन। नाउ अब आप मल्टीप्लाई कर सकते हो, बट सेवन की टेबल इजी है तो आप कट कर दो, सेवन वन ज़ा सेवन, सेवन फिफ्टीन ज़ा। Now fifteen into eleven, fifteen into eleven सबको क्लियर है, वन सिक्सटी फाइव हो जाएगा। क्लियर? वन सिक्सटी फाइव को आपको वन जीरो फाइव से मल्टीप्लाई करना होगा। फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, थर्टी टू, फाइव वन ज़ा फाइव और three eight. Now multiply multiply, five six one, five two three seven.